नमस्कार मित्रों मित्रों हमारे जीवन में शास्तरों का बहुत बढ़ा भात वमान गया है इसके नुसार हमारे जीवन में घटित होने वाली सभी घटनाओं के संकेतों के संबंध में बताया क्या है बस हम लोग जल्द उसे समझ नहीं पाते हैं आपको बता दे कि शास्त्रों के नुसार उसके नाम के पहले अक्षर से ही यह ग्यात किया जा सकता है कि उसके कितने बच्चे होंगे आज हम इसी संबंध में कुछ खास जानकारी देने वाले हैं दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे कि लोग अपनी जिन्दगी के संबंध में बहुत कुछ शियोतिश शास्त्र से ज्यात कर सकते हैं शियोतिश के नुसार कई ऐसी महतपूर जानकारी हम लोगों को मिल जाती है जिन से शायद ही हम लोग आउगत होते होंगे अक्षर देखा जाता रहा है कि शादी के पश्यात अधिकतर लोगों को बच्चे से संबंधित उत्सुकताएं पढ़ने लगती हैं और उनका दिमाग या सोचने पर मजबूर हो जाता है कि आखिर कितने बच्चे होंगे तो आज हम नाम के तहले A.S.M. और I.V.Y. वाले लोगों के संबंध में बात करने वाले हैं कि इनकी कितनी संतानी होंगी अब देखते हैं अक्षर A.S.M. वालों का अगर इनके स्वभाव के संबंध में बात की जाए तो खर्चों के मामले में काफी मित्वई इनसान होते हैं कई लोग इन्हें समझ नहीं पाते हैं परिवार को समझने की सबसे अच्छी योग्यता इनमें होती है प्यार के मामले में विवास से पहले रहना पसंद नहीं करते हैं हमेशा इनकी कोशिश यही रहती है कि कैसे अपने रहन सहन को बहतर बना पाएं इनकी कुंडली में अक्षर दो संतान होने का योग रहता है अक्षर आई बी वाई इनका व्यक्तित्व मौज मस्ती वाला रहता है दोस्तों के बीच रहना ज्यादा पसंद करते हैं नौकरी के प्रती गंभीर तोर पर कभी नहीं सोचते इन्हें बस यह पता है कि वह अपने जिंदगी में कुछ न कुछ शरूर कर लेंगे लक्षे उनके बहुत बड़े होते हैं और अगर आप भी है इन में शामिल तो ज्योतिस विज्ञान के नुसार तीन बच्चों का भाग्य आपके लाइफ में रहता है दो मित्रों इस जानकारी के संबंध में आप लोगों की क्या प्रतिक्रियाएं हैं हमें कमेंट बॉक्स में अपनी महत्पून राय अवर्शे लिखें जय माता दी मित्रों